बहराइच के सिकंदरपुर गाउ में कई किलोमिटर अंदर जंगल में एक बड़े पीपल की पेड़ के नीचे भेड़ियों की मांद नजर आई इन मांद को देखने से पता चलता है कि हाली में भेड़िये यहां पर आये हुए थे यहां पर आराम भी किया था और मांद की नि पीचे कई बार भेड़िये देखे गए हैं एक बार 15 दिन पहले हम खेट देखने आये थे यह हमारा खेट है बीच भीच खेट में मनलब खड़ा था और गाली पर बैठे थे गाली से मनलब उसने हमारी तरफ देखा हमने उसकी तरफ देखा अगर सियार होता तो भाग लेत हां उसके साथी बराती भी यहाँ पर है आज हो गये हमको हमने देखा है करिए हमारे दो टा बार लगा रहा है तो सडा के किनारे वह बाग में बैठा हुआ था सडा की किनारे बहराईच में भेडिये के हमले में एक बेटी ने खुद को बचाया बहादूर बेटी के घर पर न्यूजेटिन की टीम पहुची और बच्ची से बाच्चित की गई बहराईच के महसी तहसील में ऑपरेशन भेडिया लगातार चलाया जा रहा है लेकिन अभी तक भेडिया पकड में नहीं आया है खास और से भेडिया बच्चों को निशाना बना रहा है आप इस तश्विर में देखिए कि कितने बच्चे इस गाउं में हैं सैकलों की संख्या रहते हैं और भेडिया भेडिया का शोड तो होता ही है इन सब के बीच आज हम आपको एक ऐसे बच्चे से भी मिलवाएंगे जिन्होंने भेडिये के हमले से अपने आपको बचाया और एक तरह से भेडिये के हमले को मात दे दी यह बच्ची बहराईच के चंदपईया के एक मजरे की रहने वाली है और इस बेटी का नाम शमा है उम्र बारा वर्ष है और ये बच्ची को भेडिया ही उठाकर ले गया था लेकिन इधर आईएगा भेडिया ही उठाकर ले गया था और फिर उसने दूर लेजा करके छोड़ा साथा दिन ये बच्ची एडिमिट रही आप देखें किस तरह से ये निशान दिखा रहे हैं कि पिता जी कि भेडिया ने इस पर हमला किया था गर्दन पर और जब शोर हुआ तो भेडिया भागा और उसके बाद ये 7-8 दिन अस्पिताल में भरती रही और अब ये धीरे-धीरे स्वस्थ हो रही है और इस बे इंधक का फ़ो गांशार तो कहां सौ रहे थे आप कहां सो रही थी वेटा वहां सो रही थी मम्य के पास सो रही थी हां खिर क्या हुआ कितना बजी भीडिया आता है जी आप कैसे ऊठा कर ले गया ऐन कु 있el़ इंधिया अच्छ आप सो रही थी हां चिलाई होगी तुमwyn'm चिलाए तो पापा जगे आपके अच्छा फिर कहां जाके लॉड़ा फिर आपके पिटर थे लॉड़ा आप अस्पिताल भरती पी रही चित्वाइब भर्ती रही तो अब आपने भेडिये को हरा दिया तो अपना ख्याल रखिया थीख रहे एक हफ्ता सरकारी में भरती रही लोग आपके पिता जी क्या हुआ था बताइए बच्ची के साथ जी यहां पर लेटी थे मेरी बीबी ओई इसके बाद इक उठा ले गया था तो सड़क पर पहुंचे तो जब दुबारा भरेने लगा तो दुबारा चिलानी दनी तो हम दौरक गये तब देखका मेरे मैंने ब सब्सक्राइब दौर्बास्तों न्यूज 18 संद्पईय गाउं मजरा भडरिया टिपरी बहराइच की इस बेटी ने भेडिये को मात दी बीती जुलाई में भेडिये ने हमला किया था 12 साल की बच्ची थी जो कि हमने आपको अभी दिखाई और गाउवालों के चिलाने के ब लगातार जारी है और बहराईच के कई गाउं में आश्रे स्थल भी बनाए गए है जैसा कि आप देख पा रहे हैं पंचायत भवन में लोगों के सोने की व्यवस्था की गई है और चंद पईया सहीत कई गाउं में आश्रे स्थल बना दिये गए हैं अग्रौरा दुबहा रायपोर सिसाया चूडा मनी में भी आश्रे स्थल बनाए गए हैं तो भेडिया क्योंकि गाउं में कई घटनाय कर चुका है इसलिए आप दोको ने सोचा कि अगर घर में दरवाजा नहीं है तो यही पर आश्रे स्थल में आ करके राते गुजारें अपनी जान बजाने के अठीक लगी हैं ठीक लगी आपको आराम से है कोडिक घर से यही चले आते हैं तो यह ठीक है है और आप खुद को असुरक्षित मैहसूस करते हैं तो यहां राते गुजारते हैं आप लोग आजे रहते हैं यह ची ववस्ता की है यहां पर बैर चार पाई बिस्तर सब मिला है तो आपका घर असुरक्षित है और आपको लगता है कि घर में दरुबादा नहीं है, सेफ नहीं है, तो आप ऐसे आश्रे इस्थोनों का भी सहरा ले सकते हैं